हेलो एवरीवन, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं जो भी स्टूडेंट Pharmacy के एग्ज़ाम दिए हैं, जिसका एग्ज़ाम 2 अगस्त का हुआ था 2022 में, उसके बारे में बात करने वाले हैं। जो स्टूडेंट 2021 में एडमिशन लिए थे उसका एग्ज़ाम हुआ है, जो 2022 में हुआ है फ़र्स्ट सेमेस्टर का एग्ज़ाम b.pharma का, वो कुछ लेट चल रहा है कोविड नाइन्टीन की वजह से। सबसे पहले देखेंगे पेपर कोड क्या था। देखिए यहाँ पे पेपर कोड था हमारा जो zero nine one जी वन वन जीरो थ्री, जो पेपर कोड था क्या था, zero nine one one zero three, ये था मेरा पेपर कोड। उसके बाद देखेंगे B pharma, B pharma first semester का जो एग्ज़ाम था, जो अभी यहाँ पे ट्वेंटी ट्वेंटी वन का ही डेट दिया गया, क्योंकि ये एग्ज़ाम ट्वेंटी ट्वेंटी वन में ही हो जाना चाहिए था और कोविड नाइन्टीन की वजह से नहीं हो पाया है। ये सब्जेक्ट था फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री, यहाँ पे आप देख रहे हो फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री है, जो सेमेस्टर फर्स्ट का एग्ज़ाम था। देखेंगे इसमें मार्क्स कितना रहता है। आपको यहाँ पे फुल मार्क्स दिया गया है जो सत्तर मार्क्स का, इसमें आपको थर्टी नंबर जो होता है जो प्रैक्टिकल होता है। इसमें आपको टाइमिंग दिया जाता है जो थ्री आवर का दिया जाता है, जो टाइमिंग दिया जाता है। पहले इसका इंस्ट्रक्शन देख लेंगे कि क्या कर रहा है। एक में देखेंगे, सबसे पहले देखा दिया गया है the marks are indicate in the right hand margin. यहाँ पे the marks indicate the right hand margin यहाँ पे दिया गया। और दो देखें अगला देखेंगे, there are nine question in this paper. इस क्वेश्चन मतलब इस पेपर में क्या नाइन क्वेश्चन दिया गया है, और इसमें जो अटैम्प्ट है जो आपको फाइव क्वेश्चन को सोल्व करना है, आपको यहाँ पे फाइव क्वेश्चन ही सोल्व करना है। उसके बाद लिखा है question number one is compulsory. आपको जो क्वेश्चन नंबर वन है जो आपको कंपल्सरी है बनाने के लिए। सबसे पहले आप देखेंगे क्वेश्चन नंबर एक देखेंगे, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर एक सबसे पहले यहाँ पे दिया गया है क्वेश्चन नंबर एक में, यहाँ पे देखिए आपको इसमें क्वेश्चन नंबर एक में है जो आपको दस क्वेश्चन पूछा जाएगा, ए बी सी डी करके ऐसे करके दस पूछा जाएगा, जो टू टू मार्क्स का रहेगा। एक क्वेश्चन आप सोल्व कीजिएगा तो दो मार्क्स मिलेगा। इसमें से आपको सात क्वेश्चन को सोल्व करना है। तो देखेंगे ए में है जो दिया गया है व्हाट इज लिमिट टेस्ट क्या है, इस अगर इस क्वेश्चन का आप सोल्व करते हैं तो टू मार्क्स मिलेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि टू इंटू सेवन दिया गया है और पूरा सेवन क्वेश्चन को मतलब सोल्व करना है, और प्रत्येक क्वेश्चन टू टू मार्क्स का है, टू मार्क्स का है, और क्या है चौदह नंबर का एक क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर वन है जो ये कितना चौदह मार्क्स का क्वेश्चन है। और बी में दिया गया है give the chemical reaction involve in the limit test sulphate. आप क्वेश्चन अच्छी तरह से देख सकते हैं, ये कल ही एग्जाम हुआ था और दो अक्टूबर दो अगस्त का हुआ था।
और देखेंगे अगला क्वेश्चन देखेंगे क्या डिफाइन एंटा एसिड। और आगे क्वेश्चन देखेंगे give the physiological role of potassium, potassium ion. और क्वेश्चन नंबर ई है इसमें दिया गया है give two example of trace elements. और चलिए आगे देखेंगे क्वेश्चन। और यहाँ पे देखेंगे क्वेश्चन नंबर जो एफ दिया गया है, यहाँ पे एफ तो क्या दिया है, define the respiratory the stimulant giving one example. देख सकते हैं इस टाइप का क्वेश्चन सब पूछा गया था। और जी में जो पूछा गया है व्हाट आर इमेटिक्स क्या है। और एच में सारा क्वेश्चन को देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर आई और जे इसमें से क्या है सेवन क्वेश्चन को बनाना है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर टू देखेंगे, क्वेश्चन नंबर टू है यहाँ पे देखेंगे जो चौदह मार्क्स का एक क्वेश्चन देखिए यहाँ पे दिया गया है, चौदह मार्क्स का एक क्वेश्चन है ये। इसमें देखिए इसमें से आपको कितना क्वेश्चन पूछा गया, नौ क्वेश्चन, जिसमें वन क्वेश्चन तो आपको कंपलसरी है बनाना ही पड़ेगा। और उसके बाद बच जाता है क्वेश्चन नंबर एट क्वेश्चन बच जाता है, उसमें से आपको चार को सोल्व करना है। क्वेश्चन नंबर टू देखेंगे, explain the various acid base base theories, discuss acidifying agent, acidifying agent. आपको यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टू देख सकते हैं जो आपको चौदह मार्क्स में पूछेगा, पूछा गया था। और क्वेश्चन नंबर तीन देखेंगे यहाँ पे, classify protective and the absorbents giving example explain their action and use. इसका यूज बनाना, यूज बताना है, एक्सप्लेन करना है इसके बारे में। जो आप क्वेश्चन नंबर थर्ड देख सकते हैं, ये भी आपको चौदह मार्क्स में पूछा गया था क्वेश्चन नंबर थर्ड। और क्वेश्चन नंबर फोर देखेंगे यहाँ पे, क्वेश्चन नंबर फोर है discuss the various complexing and the the chelating chelating agents give their pharmaceutical use. ये फार्मास्यूटिकल में इसका क्या यूज है, इसके यूज के बारे में बताना है। और ये भी आपको चौदह मार्क्स में पूछा गया था। और क्वेश्चन नंबर फाइव देखेंगे यहाँ पर, enlist various dental products discuss the dentifrices in details. इसका भी आपको प्रोडक्ट्स, प्रोडक्ट्स के बारे में क्या डिस्कस करना है और डिटेल से लिखना है, ये भी आपको चौदह मार्क्स में है। और उसके बाद क्वेश्चन नंबर छः देखेंगे, explain the principle of limit test of iron and chloride give the producer of the chloride limit test. आप इसे क्या है आपको एक्सप्लेन करना है, प्रिंसिपल लिखना है और लिमिट टेस्ट ऑफ आयरन को इसके बारे में डिटेल से लिखना है आपको प्रिंसिपल के साथ। ये भी आपको चौदह मार्क्स में पूछा गया था। और क्वेश्चन नंबर सेवन देखेंगे यहाँ पे, क्वेश्चन नंबर सेवन है discuss the role of filter aids dilutants and the dilutants and the preservative the giving the suitable example. ये भी आपको चौदह मार्क्स में पूछा गया है।
अब उसके बाद क्वेश्चन नंबर एट देखेंगे यहाँ पे, question number eight, question number eight है यहाँ पे, write essay principle in the chemical reaction of hydrogen, hydrogen peroxide and calcium gluconate. ये भी आपको चौदह मार्क्स में ये भी क्वेश्चन पूछा गया था। और उसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइन देखेंगे, मतलब इस तीन को इसमें ऑप्शन दिया है, ऑप्शन ए और ऑप्शन बी और ऑप्शन सी, इसमें से आपको किसी दो पर है ना आपको लिखना है। जो एक अगर आप ए बनाते हैं तो ए भी सेवन मार्क्स का है, सेवन मार्क्स का है, और बी बनाते हैं वो भी सेवन मार्क्स का। आपको ये ए और बी दोनों बनाइएगा तब आपको यहाँ पे चौदह मार्क्स मिलेगा, यहाँ पे देख सकते हैं, तब आपको चौदह मार्क्स मिलेगा। अगर आप ए सिर्फ बनाते हैं तो आपको सिर्फ सेवन नंबर मिलेगा, इसलिए इसमें आपको दो गो बनाना है। चलिए फिर आपको नेक्स्ट एग्जाम का जो एग्जाम चार तारीख का है उसका भी वीडियो अपलोड करेंगे और सारा क्वेश्चन अपलोड करेंगे। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।